Hello everyone, welcome back to our channel. आज हम 13.2 से क्वेश्चन नंबर 10 देखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है हमारा, in the figure you see the frame of a lamp shade, it is to be covered with a decorative cloths. यहाँ आप फिगर में देख सकते हैं ये जो फ्रेम है किसका है, लैम्प शेड का। इस लैम्प शेड को क्या करना है, एक सजावटी कपड़े से, डेकोरेटिव कपड़े से ढकना है। The frame has a base diameter of 20 centimetre, और इस फ्रेम का जो है बेस डायमीटर वो कितना गिवन है हमें, 20 centimetre, and height of 30 centimetre. और हाइट कितना है इसका, यहाँ से हाइट कितना हो जाएगा, 30 सेंटीमीटर। और इसका बेस डायमीटर भी हमें क्या है, गिवन है, कितना है, 20 centimetre. A margin of 2.5 centimeter is to be given for folding it over the top and bottom of the frame. तो इसमें क्या किया गया है कि इस फ्रेम के ऊपर में मार्जिन भी दिया गया है, टॉप से भी और बॉटम से भी, कितने का, 2.5 का। यहाँ से 2.5 सेंटीमीटर का क्या किया गया है, मार्जिन दिया गया है टॉप से और बॉटम से। Find how much cloth is required for covering the lamp shape. तो आपको क्या निकालना है कि इस लैम्प शेप को कवर करने के लिए कितना कपड़ा लगेगा, जबकि यहाँ से मार्जिन भी दिया गया है जो क्या होगा, अंदर की ओर फोल्ड होगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं हमारे पास गिवन क्या है, हेयर डायमीटर हमारा गिवन है 20 सेंटीमीटर, रेडियस कितना हो जाएगा 20 बाई टू टेन सेंटीमीटर, और हाइट कितना हो जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हैं हाइट हमारा चेंज हो जाएगा। ये 30 सेंटीमीटर है तो इसमें 2.5 ऊपर से भी ऐड होगा और नीचे से भी 2.5 ऐड होगा, तो कितना हो जाएगा 30 प्लस 2.5 प्लस 2.5, तो यहाँ से हमारा निकल जाएगा 35 सेंटीमीटर। तो इस फ्रेम को ढकने के लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा, कर्व सरफेस एरिया निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये क्या करेगा, कपड़ा जो ढकेंगे हम वो इस कर्व सरफेस एरिया को ही ढकेगा। तो हम यहाँ से फाइंड आउट कर लेते हैं cloth required क्या हमारा फार्मूला लग जाएगा कर्व सरफेस एरिया का, टू पाई आर एच। तो यहाँ से आ जाएगा आर का वैल्यू हमारे पास है टेन और एच का वैल्यू आ गया है थर्टी फाइव। इसको कट करेंगे, यहाँ से आपको क्या मिलेगा फोर्टी फोर इंटू फिफ्टी। इसको जब हम कैलकुलेट करेंगे तो क्या आ जाएगा twenty two double zero centimetre square. यही आपका क्या होगा, रिक्वायर्ड क्लॉथ होगा जो इस फ्रेम को क्या करेगा, ढकेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। इस थर्टीन पॉइंट टू एक्सरसाइज का ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है हमारा the students of a Vidyalaya were asked to participate in a competition from making and decorating pen holder in the shape of a cylinder with a base using cardboard. किसी विद्यालय के अंदर कोई कंपटीशन रखा गया है जहां पे क्या करना है, बच्चों को पेन होल्डर बनाने हैं और डेकोरेट भी करने हैं इसको साथ ही साथ। और पेन होल्डर का जो शेप होगा वो कैसा होगा, हमारा सिलेंडर होगा, उसका बेस जो होगा क्या होगा, सिलेंड्रिकल होगा। और पेन होल्डर को किससे बनाना है, हमारा कार्डबोर्ड से बनाने हैं, ठीक है। Each pen holder was to be radius three centimetre and height ten point five centimetre. और प्रत्येक पेन होल्डर का जो रेडियस होगा वो कितना होगा, थ्री सेंटीमीटर और हाइट कितना होगा, ten point five centimetre. The Vidyalaya was to supply the competitors with cardboard. और ये जो कार्डबोर्ड है वो कौन सप्लाई करेगा, हमारा विद्यालय सप्लाई करेगा कॉम्पिटिटर्स को। If there were thirty five competitors, हमारे पास कितने कॉम्पिटिटर्स हैं, थर्टी फाइव। तो हमसे पूछा क्या है, how much cardboard was required to be bought for the competition. तो हमें कितना कार्डबोर्ड खरीदना है इस कंपटीशन में कॉम्पिटिटर्स को देने के लिए, वही हमसे क्या पूछा है, फाइंड आउट करने पूछा है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं हमारा जो पेन होल्डर होता है वो किस प्रकार का होता है। इसका बेस हमें कैसा रखना है, सिलेंड्रिकल रखना है।
और पेन होल्डर जो होता है वो क्या होता है, ऊपर से ओपन होता है और साइड से तो कार्डबोर्ड लगेंगे ही और साथ ही साथ बेस में भी कार्डबोर्ड लगेंगे, तो और ऊपर से नहीं लगेंगे, ठीक है, क्योंकि ऊपर से क्या होता है, पेन रखा जाता है तो ऊपर ओपन ही होंगे। और इसका हाइट हमें कितना गिवन है, 10.5 सेंटीमीटर। और इसका रेडियस, बेस रेडियस हमें कितना गिवन है यहाँ से, 3 centimetre. Here radius equal to 3 centimeter and height हमें कितना गिवन है, 10.5 सेंटीमीटर। तो आपको क्या करना है, इसमें से हमें कितने बनाने हैं, 35 पेन होल्डर बनाने हैं, क्योंकि हमारे पास टेन, अ, थर्टी फाइव कॉम्पिटिटर्स हैं, तो 35 बनाने हैं। तो हम क्या करेंगे, एक का निकाल लेंगे कि कितना कार्डबोर्ड लगेगा, देन क्या करेंगे 35 से उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि कितना हमें कार्डबोर्ड खरीदना पड़ेगा, कितना उसका ज़रूरत है, ठीक है। Cardboard required to one pen holder क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ से आप देख सकते हैं कर्व सरफेस एरिया और ये एक बेस एरिया, और ऊपर तो है नहीं, तो हम लिख लेते हैं curve surface area of cylinder plus area of base. Curve surface area of the cylinder क्या होता है, टू पाई आर एच, और बेस एरिया हमारा क्या होगा, ये कैसा है, एक सर्कल टाइप का है, तो इसका क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर। यहाँ से आप देख सकते हैं पाई और आर दोनों तरफ से क्या कर सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं, तो पाई आर को हम क्या करते हैं, कॉमन ले लेते हैं। यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, टू एच प्लस आर। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे, आर का वैल्यू 3 है, two into ten point five plus three, सबसे पहले इसको इंटू करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये 21 आ जाएगा और 21 में 3 प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, 21 आ जाएगा और इसमें 3 को प्लस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, 22 upon seven into three into twenty four centimetre square. इसको आप ऐसे ही छोड़ दो क्योंकि हम इसके आगे भी निकालने वाले हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको 35 से मल्टीप्लाई कर देंगे। विद्यालय वाज टू सप्लाई कार्डबोर्ड, क्या हो जाएगा, area of one pen holder into thirty five. तो यहाँ से हमने क्या किया है, area of one pen holder find out कर लिया है। तो हमारा वो क्या वैल्यू है, twenty two upon seven into three into twenty four, और हम क्या करेंगे 35 से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ से क्या होगा, ये कट हो जाएगा, तो हमारा क्या आ जाएगा twenty two into three into twenty four into five. आप इसका प्रोडक्ट करोगे तो आपको क्या मिलेगा, seven nine two zero centimetre square. यही आपका क्या है, आंसर है। तो आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें। Okay, thank you for watching.